दोस्तों, प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित AP का योग ज्ञात कीजिए। दो, सात, बारह, इस प्रकार से AP दिया हुआ है दस पदों तक, ठीक है। तो हमारा AP कितना दिया हुआ है दोस्तों, दो, सात, बारह, इस प्रकार से दस पदों तक हमें दिया हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों इसका सार्वंतर ज्ञात करते हैं। सार्वंतर कितना हो जाएगा, सार्वंतर सात माइनस दो, इसे डी से भी व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो डी का मान क्या हो जाएगा, A two minus A one, मतलब कि दूसरा पद माइनस पहला पद, सात माइनस दो बराबर कितना आ जाएगा, पाँच। तीसरा पद माइनस दूसरा पद भी कर सकते हैं तब भी पाँच आएगा, ठीक है। तो सार्वंतर हमारा पाँच आ गया। पहला पद प्रथम पद यानी कि ए का मान कितना है, दो दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि AP और एन मतलब कि कितना पद है AP में, एन बराबर कितना है, एन बराबर हमारा दस है, ठीक है। ए बराबर पता है, एन बराबर पता है और डी बराबर हमें पता है। तो AP के पदों का योग क्या होता है, एस एस दस, मतलब कि दस पदों का योग। इसका सूत्र क्या होता है, एन बटे दो two A plus N minus one into D, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमें एन, एन का मान पता है कि दस है, तो दस बटे दो, टू इंटू ए का मान कितना है दोस्तों, ए का मान यहाँ पे दो है, प्लस एन, एन का कितना है दस माइनस एक, एन का मान यहाँ पे दस है, माइनस वन इंटू डी का मान हमने क्या निकाला है, डी हमारा पाँच है, तो ये हो जाएगा पाँच। तो इसे हल कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये कटेगा पाँच बार में पाँच, ये हो जाएगा चार प्लस दस माइनस एक हो जाएगा नौ और गुने पाँच पैंतालीस। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच और पैंतालीस प्लस चार, ये हो जाएगा उनचास, ठीक है। तो उनचास गुने पाँच कितना हो जाएगा, दो सौ पैंतालीस, ठीक है, दो सौ पैंतालीस। तो हमारा AP का कितना आ गया, दस पदों का योग दो सौ पैंतालीस, और यही क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।